Uttar Pradesh के पीलीभीत टाइगर रिजर्व से सटे इलाकों से आए दिन बाघ व तेंदुए की आबादी के बीच चहलकदमी की खबरें सामने आती हैं। बीते कुछ दिनों से पूरनपुर इलाके के दो गांवों के आसपास एक तेंदुआ डेरा जमाए है। ऐसे में अब ग्रामीण खेतों पर काम करने जाने से भी कतरा रहे हैं। दरअसल पीलीभीत टाइगर रिजर्व में बीते कुछ सालों में बाघों की संख्या में अप्रत्याशित रूप से बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ऐसे में तमाम बार यहाँ के बाघ ही कई बार जंगल से सटे गांवों के आसपास देखे जाते हैं। और जानकारों की माने तो तेंदुआ ऐसे इलाकों में जाने से कतराता है जहाँ बाघ की मौजूदगी होती है। यही कारण है कि पीलीभीत टाइगर रिजर्व के तमाम तेंदुए जंगल से सटे इलाकों में अपना डेरा जमाए रहते हैं। बीते तकरीबन पंद्रह दिनों से पीलीभीत के पूरनपुर इलाके में पड़ने वाले बंजरिया व धर्मापुर गांव में एक तेंदुआ अपना डेरा जमाए बैठा है। यह तेंदुआ पीलीभीत टाइगर रिजर्व की हरिपुर रेंज से निकलकर आबादी में देखा जा रहा है। तेंदुए की दस्तक के बाद अब ग्रामीण खेतों में काम करने जाने से भी कतरा रहे हैं। वहीं वन विभाग तेंदुए की निगरानी में टीम तैनात होने की बात कर रहा है। अगर विभाग की माने तो आबादी में नजर आ रहा यह तेंदुआ बीते दिनों बंजरिया गांव में कुत्तों के झुंड से घबराकर पेड़ पर चढ़ गया था, जिसकी निगरानी के लिए वन विभाग की टीमें भी तैनात हुई थी। लेकिन देर रात मौका देखकर यह तेंदुआ अचानक खेतों की ओर भाग गया। तब से ही यह तेंदुआ जंगल की ओर न जाकर खेतों में ही चहलकदमी करता देखा जा रहा है। Uttar Pradesh के पीलीभीत टाइगर रिजर्व से सटे इलाकों से आए दिन बाघ व तेंदुए की आबादी के बीच चहलकदमी की खबरें सामने आती हैं। बीते कुछ दिनों से पूरनपुर इलाके के दो।